हेलो एव्रीवान गोडिवनिंग और कैसे हैं आप सब अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और वह जो वेल एकन है दिया हुआ उसको आप दबा लीजिए तक कि मेरे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन और बस अभी में केशन में हूं और साम का हलका फलका खाना मना दियो बहुत सिंपल से नेम्वा की सबजी है और रोकी है आज डिनर में तोनेके सब्सक्राइब में वैसे बहुत कम बढ़ते हैं आज जो इसका वाई व्योग जो हता है जैसे से को पूल में लिया है और नवावी ठिसमें और यहां पर मैंने अटम के मिलिया है राई जीरा और टरकर लगाई हूं इसमें प्याज भूंच करके मैं डाल रहे ले रही हूं इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है और निन्वा को छील करके मैं काट ली हूँ तो निन्वा को दो चार बार चलाने के बाद इसमें चना डाल देंगे काले वाले चने छोला चना नहीं और उसके बाद फिर इसमें हम हल्दी और नमक डाल ठक कर पकालेंगे तो यह बहुत जन्ती तियरोने वालना सब्जी और बहुत टेस्टी है और बहुत हल्का-फलका मतलब अभी अधसे की तेल मसाले बहुत कम पड़ते हैं इसमें तो अच्छा लगता है टेस्टी लगता है यह सब्जी तो यहां पर बैस में नमक हल्दी डाल लोगी है समझे बोख़ाथ ही शिंपल बनता है तो तो हमारे समझे जो है ओफटा फट्ट विदिन फ्यूटें मिनट में त्यार हो जाने वादा समझे संजी से ज्यादा टाइम नहीं लेता हैं ज्यादा समझे वान पर रहता है तुब रिंधा ही है विए अर इसके साथ मैं बनाने वाली हो रोटी और चैने के साथ ये इंस दाल के साथ है पहलए न के साथ है आड़ी टेस्टी लगता है तो कही तरीके से बहुत हुए तरीका भी बलगी से चाथ- और अभी मुमी से बात कर रहा थे तो फदर चला कि जहां मेरा माइका है मुमी तो वहां पर दो लोग को रोना पोजेटिव मिले हैं अब तो बांब भी हो गया और डर लग रहा है मुमी पापा से बात कर रहा थे तो लोग तो बोले कि हम लोग किसी के कॉंटेक्ट में नहीं आया है लेकिन वहां परिशानी एक चीज है ना यह नेरे घर पर या फिर यह पर कुछ लोग करने के लिए मांजने के लिए आ जाते हैं और कई वार होता कि गप भी करने के लिए आ यह नहीं को जड़ा डर लगता है अलोग हुआ है पर हम लोगों हमेशा यह बात याद रखने चाहिए कि अलोग तो है ही लेकिन इसका वैक्स अभी तक में आया है इसका वैक्सिंग हम यह एक ही है सोचल डिस्टंसिंग अगल लगता है पता नहीं क्या होगा कि लॉक्डाउन से पहले जो छोटी-छोटी जो कि हमारी बचत है और उसके कारण जो मुझे लॉक्डाउन में सोविधा मिले है तो वह मैं आपको बताऊंगी कि कैसे छोटी-छोटी सी बचत हम लोग को कई बार बहुत सारा मतलब हेल्प कर देता है तो वह मैं बताऊंगे हुए क्या था कि अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि लॉक्डाउन से पहले जो है लॉक्डाउन से पहले नहीं पिछले साल के पिछले साल से ही कार्टी को मैं रोज उसको 5 स्थक्खा या 10 का और रोज नहीं होता था तो जब ही मेरे पास 5 का सिक्खा आता था तो मैं उसको दे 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 थी अर उसके पास मिट्टी का गुलक था तो उस घुलख में वो बद कर रहता था और पिछले साल मतलब ऑक्टूबर में इसे साल औक्टूबर में क्या हुआ कि वो कार्थिक जो है वो गुलख फोरा उसका गुलख पूरा भर गया था वो फोरा तो उस घुलख से उसको निकले हैं बारा सो कुछ रुपे तो लास्ट रेम क्या किया था वो कि मैं पांच और दस का तो देती ही देती थी लेकिन उसको गुलक तोड़ने का ज्यादा एकसाइटमेंट था तो वो जो है वो एक और है मेरे पास गुलक प्लास्टिक का तो उसमें सब वो जो है उस सारा एक दो रु भर गया और भर गया तो उसके बाद उसको तोड़ा तो बारा सो कुछ रुपे संथिंग संथिंग हमको याद इतना नहीं है और उसको फिर प्लास्टिक वाला में रख लिए और उसी गुलक को के पैसे को प्लास्टिक वाला में भी ट्रांस्फर कर दिये पहले तो सोचे थ आते ही रहता है जैसे दूबी को हुआ यह दूद्ध वाले को हुआ कुछ ऐसा काम आते रहते हैं तो इसकी वज़ाँ से अभी सिट्वेशन क्या है कि वह जो हारे बोखाती काम के आञीं जैसे दूध लाने जाना है तो बाज ला समय होता है कि आप लेना और आप उसके लिए रिस्क है तो डूद लाने जाते हैं तो गिन के लिए जाते है वैसे की पैसे के जरूरत है तो उसको दे देते हैं तो हमें जो है उससे बापस जो है वा थे वह सिक्षिक्न की जरूत नहीं पढ़ता है और यह बहुत काम अ करने हो जो कहते है फेल चोटी-चोटी जो चिलद है ना में लिहां Cy avant jatte कि हमएं बहुत एक ताइम यहां जैसे क्या होता था की न अब रात्रे में चिल इनल्वन इसके कमीश्ड़ाई हो जाते ती थी तसर में हुआ तो हमें लगता है कि कुछ-कुछ जो पुरानी बच्चत है जो की चुट-पुट-चुट-पुट है जैसे दस के पांच के 20 रुपे के नोट यह सब हमेशा बहुत ही काम कराता है और खासकर इस सिचुएशन में तो कि मेरे यादफ मेरे हास्में के यादत ही है कि जाल बीसा बेशो दो नोट है और सौक ए नोट है तो मैं सौक के देकरे उस से चीखलर लेक2 हमेशा बहुत जाद्रभात इन रा पुराने बचाए हुए पैसे जो है छोटी छोटी से एक की सिक्खा दो की सिक्खा पाच की सिक्खा दस की सिक्खा बहुत ज्यादा काम के हैं बहुत कहने को तो है कि छोटी से पैसे ले बट बहुत काम के समाल लीजे एक रुपया आपको पस नहीं है तो दूद वाला दूद तो आपको में दिखाती हूं अपना जो घजाना है पैसे वाला वह में दिखाती हूं और हम लोग उसको क्या करते हैं चालव खाता तो उसमें जहां से इसक का आता है अब तो खेर यह टेबल पर रहता है इसक का ये पैसे जो भी बाहर से अगर आए तो उसको सेटाइज करके यह दो करके यहां पर टेबल पर रखता है अधरवाइज पहले जहां सब तो उसमें डाल देते हैं चलिए हम आपको दिखाते हैं यह हमारा बड़ा खजाना कहा है कि यह देखिए यहां पर हमारा सिक्का है यहां पर जो है वह सेनेटाइजर है रखा हुआ चाब भी है कार्ड है यह लिफाफा है जो कि अभी कोरियर वाला देखे गया है तो यह ऐसे ही अभी रखा हुआ है और यह है हमारा पैसो वाला खजाना यह यहां से डालते हैं और इसका बेस्ट यहां से निकल जाता है इसका एक हो गया है कार्टि को कोई दोस्त आया था रोक हो दिया क्योंकि उस टाइम पे सारे लोग मिल करके सिक्का गें रहे थे उसे में कम था इसमें और अभी धर से हम लोग डाल देते हैं और निकाल भी लेते हैं और ये ऐसे ही टेवल पर पढ़ रहता है है कि यहां से डाल डुथे हैं औरहन से में चीतनाय पैसाँ प rappelle रहता है देखिए संक गए तो नेच्चे से जितनाय पेसावी रहता है वह सार निकाल लेते हैं और यहां से डाल देते हैं जो भी हमारे पास दिक्खाता है वो सारा यहीं पर रहता है तो यह हमारा चालू खाता है चोड़ा यह छोड़ा तो मेरा सारा का सारा ए नो नो रेखो तुम क्या क्या किया ए बाबू ए नो क्या कर रहा है क्या कर रहा है तुम ओ ही रो रुद्राज तोड़ देगा लेप्टॉप ओ ही रुद्राज ना बेटू ऐसे ना करो रुद्राज रुद्राज नो सो जाओ ना ओ गॉड़ ऐसे हाथ बांदूगी मैं तुम्हारा हाथ बांदूगी ओई इसको पीछे खीचे और इसको सुलाए जरा ए भोलू उसे के लो फिर आया तुम बहुत पिटाई लगेगी बहुत पिटाई लगेगी देखो भाईया सो गया तुम भी सो जाओ रुद्राज तो बस मैं इसको अब सुलाने की कोशिश्स करूंगी और फिर मिलते हैं आपसे एक नए ब्लॉग में नए वीडियो के साथ तब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और सेयर कीजिए और बढ़ने रहिए इंडियन मॉम लाइफ स्टाइल चैनल पर बाबाई